खिलाडी भी जो है वो दिखाई दे रहे हैं हलाकि वो कब चलाएंगे क्या चलाएंगे यह तो नहीं पता है लेकिन ये जो तस्वीरें आई हैं इसने इंटरनेट पर मतलब एक तरीके से आप समझ सकते हूँ कि संजनी मचा दिया बूली तरीके से हमेशा जाने जाते हैं अपने इन अलग तरहां के अंदाजों के लिए अपने इन अलग तरहां के युनो एक पब्लिक के बीच आकर जिस तरीके से उनकी चीज़ें रहती है एक मुझे आद है अमदाबाद में फाइनल से पहले उन्होंने बस से मतलब विंडो सीट पर थे और वहां से ही उन्होंने कैमरामें की तरफ जिस तरीके का एक एक्स्प्रेशन दिया था वो भी बहुत ज़्यादा वायल हुआ था लोगोंने का रोई चर्मा गाली दे रहे और यह तो उन्होंने खुद भी एक्सेप्ट किया है कपिल चर्मा शो में की किस तरीके से जो है वो काफी जादा मतलब निकलती है उनकी जुबान से गाली तो यह जो लेकिन शौट है यह जो तस्वीरे हैं यह आई थिंक यह अपने आप में ऐसी पहली तस्वीर है जो आई ता कि रूछ रमा ने मस्ती बड़ी की हुई है साथ अलग-अलग तरह ह esteश्चीजें सामने निकल कर आती है बट इस तरीक evangelical पन इस तरीके का मजा आपको तो आपको मेरे हिसाब से पहले कभी रोहिट शर्मा की तरफ से ये चीज़ें जो है वो सामने निकल कर नहीं आई होंगी आपको पता है अब मैच है जो है वो बहुत इक इंप मैच है और रोहिट शर्मा केले कैसे कप्तान है अब थे अब तो थे बोलना थेगा रोहिट शर्मा है हैं तो उस लिहाज से यह जो एक राइवल्री है इसका भी खात्मा होता है आपर कि ना वहां महींदर सिंग धोनी है ना यहां रोई चर्मा है दोनों तरफ आपके अलग अलग का प्लान है स्टिल बहुत ही दिल्चस्क मुकाबला होगा महींदर सिंग धोनी ने वान खेड़े है और एक वीडियो जरूर हम क्रियेट करेंगे अगर आप बेस्ट आफ अब तक की अल टाइम मतलब अगर आप सीएस के माई की कमबाइन 11 बनाएंगे वह किस तरीके से बनेगे उस पर भी नज़र मारेंगे लेकिन फिलहाल अगर आप यूनों जैसा मैंने कहा कि यह बड़ दोगों तक भी पहुंचाना चाहिए तो यह है यह पूरा का पूरा वीडियो आपने इसे शोचल मीडिया साइट्स पर अगर अभी तक नहीं देखा है तो हालंकि इससे बहुत जादा कुछ है नहीं बट जो भी मैंने कहा जैसा मैंने कहा कि यह था एक रोविट शर्मा अपने अंदाज में मस्ती करते हुए सो आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो शेयर जरू कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब जरू कीजिएगा चैनल और कॉमेंट बॉक्स में जाकर कॉमेंट जरू कीजिएगा थैंक यू सो मच पर वाचिंग देश Thank you.